Hello friends, so welcome back to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे आईए informatics assistant 2023 की notification के बारे में। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि यहाँ पे ia 2023 यानी informatics assistant 2023 का notification आ चुका है यहाँ पे, और वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे जो notification डाउनलोड किया है, जो उसका ऑफिशियल notification आया है, वो मैंने यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ है और वो आपको स्क्रीन पे यहाँ पे दिखाई भी दे रहा होगा। अब हम इस वीडियो में यहाँ पे बात करेंगे कि जो इस नोटि notification के जो मेन पॉइंट है, जैसे एग्ज़ाम कब से होगी, कब फॉर्म फिल होंगे यहाँ पे, कब क्या उसकी फ़ीस होगी, क्या उसका Syllabus होगा, कब एग्ज़ाम होगी, ये सारी चीज़ें, क्या Qualification है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। Notification आप पढ़ सकते हैं, बेशक आपको यहाँ पे notification मिल जाएगा। मैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से जाके आप इस notification को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको आप फुर्सत में बैठ के यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं, काफ़ी बड़ा notification है। आपको सारी चीज़ें यहाँ पे, अगर आपको कोई डाउट है तो यहाँ पे आपको क्लियर कर लेनी है इसको पढ़ के। बट इसके जो मेन पॉइंट्स हैं उनको मैं यहाँ पे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ और आपके सारे डाउट हैं वो इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप वो मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम बात करेंगे सबसे पहले notification के बारे में और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे किस तरीके से हम इसका यहाँ पे कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं, कब से स्टार्ट करने वाले हैं और कहाँ पे कोर्स आपको यहाँ पे मिलेगा। सारी चीज़ें मैं आपको बाद में बता दूंगा। पहले हम बात करते हैं इस notification के कुछ मेन पॉइंट्स के बारे में। ऑलराइट, सो सबसे पहले तो यही बात करते हैं कि ये notification आपको कहाँ से मिलेगा। आप जो ऑफिशियल वेबसाइट है आपकी R S M S S B, यहाँ पे जाओगे और नोटिफिकेशंस में जाओगे तो आपको आसानी से वहाँ पे notification मिल जाएगा। यहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और मैं इसको आपको इसके लिंक है जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और आप इसको पढ़ सकते हैं यहाँ पे फुर्सत में आराम से। जो भी पॉइंट आपको क्लियर नहीं है उसको यहाँ पे अच्छे से पढ़ सकते हैं। सो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे कितनी वैकेंसीज हैं। सबसे पहले तो ये बात करते हैं। तो यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हो ये notification है जो 16 यानी कि कल यहाँ पे आया था और यहाँ पे ia 2023 की जो डायरेक्ट भर्ती है वो है। और यहाँ पे आप पद देख सकते हो 2730 पद हैं वो यहाँ पे हैं टोटल। और इनमें से जो है गैर अनुसूचित क्षेत्र के कितने हैं 2415, एवं अनुसूचित क्षेत्र के कितने हैं 315, यानी 2415 प्लस 315 दोनों को मिला के कितने हो गए यहाँ पे 2730 यहाँ पे टोटल जो पद हैं वो यहाँ पे हैं। अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पे इसके कुछ मेन पॉइंट्स के बारे में। देखो मैं सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं बताऊंगा, मैं जो मेन पॉइंट्स है वो ही आपको बताऊंगा। फिर भी आपके इनके डाउट सारे क्लियर हो जाएंगे। फिर भी कोई डाउट है वो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो सबसे पहले तो यहाँ पे हम बात करते हैं आवेदन की शुल्क क्या है, आवेदन शुल्क क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो कॉमन जर्नल है, जर्नल के लिए यहाँ पे रुपीज़ फोर फिफ्टी है और यहाँ पे ओबीसी के लिए रुपीज़ थ्री फिफ्टी है और एससी एसटी के लिए यहाँ पे टू फिफ्टी है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे सामान्य वर्ग या क्रीमी लेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग या अति पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे फोर फिफ्टी हो जाएगा और यहाँ पे जो ओबी ओबीसी है इसके लिए थ्री फिफ्टी हो जाएगा और एससी एसटी यानी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे टू फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे जो फीस है जो आपको फॉर्म फिल करते टाइम यहाँ पे प्रोवाइड करनी होगी, ये यहाँ पे फ़ीस हो जाएगी। अब यहाँ पे जो पद हैं जो मैंने आपको बताया था कि चौबीस सौ पंद्रह हैं और प्लस यहाँ पे तीन सौ पंद्रह है, तो चौबीस सौ पंद्रह प्लस ये तीन सौ पंद्रह है, टोटल सत्ताईस सौ तीस हैं। इनका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन भी आप देख सकते हो कि कितने कौन सी कैटेगरी में कितने यहाँ पे पद हैं और कितने सामान्य यानी कौन सी महिलाओं के लिए है, ये सारी चीज़ें मतलब इनका जो पद है इनका डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे आप देख सकते हो। हालांकि ये ज़्यादा यहाँ पे इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। हम आगे चलते हैं यहाँ पे और आगे बात करते हैं यहाँ पे जो इसका इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसके बारे में बात करते हैं। और सो जो नेक्स्ट इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हो जाएगा वेतनमान। तो इसकी बेसिकली ये कौन सी कैटेगरी में आता है ये आप देख सकते हो, पे मैट्रिक्स लेवल एट में आता है और इसका बेसिक यहाँ पे जो पे होगा वो है छब्बीस तीन सौ, इसका बेसिक पे है छब्बीस तीन सौ। ऑलराइट, तो ये हो गया इसका वेतनमान, पे मैट्रिक्स लेवल एट में आता है और ये अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पे होता है, बेसिकली अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पे होता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है नेक्स्ट, वो हो जाएगा यहाँ पे Qualification. आपकी क्या Qualification इसके लिए होनी चाहिए, क्या आपकी Qualification होनी चाहिए कि आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा लोगों के डाउट होते हैं और वो पूछते भी हैं कमेंट करके कि सर मैंने ये किया हुआ है, क्या मैं फॉर्म फिल कर सकता हूँ। तो ये सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, आप इसको अच्छे से यहाँ पे पढ़ सकते हैं जो सिक्स नंबर का पॉइंट है। और मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, यहाँ पे सिंपल क्लियरली लिखा हुआ है कि कौन कौन इसमें एलिजिबल है या नहीं। मैं सिंपल यहाँ पे अगर आपको बताऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो B tech plus B C A plus M C A plus यहाँ पे डिप्लोमा प्लस यहाँ पे P G D C A plus यहाँ पे कोपा। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी हैं, ये तो एप्लीकेबल है ही है, कोई इसमें डाउट आपको नहीं होने वाला है। B tech, B C A, B C M C A किस में होनी चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर में हो, या तो सी एस में हो कंप्यूटर साइंस में, या फिर I T में हो, या फिर यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स में हो, ये सारे यहाँ पे एलिजिबल हो जाएंगे यहाँ पे। और यहाँ पे आपका जो आईटीआई है ये भी यहाँ पे एलिजिबल है। आईटीआई किस में, सी एस, I T और वही इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ पे अगर आईटीआई है आपकी तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाएंगे। सिंपल सा फंडा है, B tech, B C A, M C A, diploma, P G D C A, COPA, I T I, ये सारे जिन्होंने किए हुए हैं, इनमें से मतलब कोई भी जिन्होंने किया हुआ है वो इसके लिए एलिजिबल है। और फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, जैसे आपको ये दिया हुआ इनमें से कोई हो या ये कोई हो या ये कोई या फिर ये कोई या फिर या कोई, यानी इन जो या लग के हैं, यानी इनमें से कोई एक आपने अगर किया हुआ है या जो भी ये दी गए हैं इनमें से कोई एक आप सेटिस्फाई सेटिस्फैक्ट सेटिस्फाई हो उससे, तो यहाँ पे उसके लिए आप एलिजिबल हो, कोई डाउट नहीं है, आप बेझिझक इस फॉर्म को यहाँ पे भर सकते हैं। ऑलराइट, तो ये आपको यहाँ पे समझ आ गया कि कौन, और एक चीज़ और यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, आई जो पूछते हैं मुझे R S C I T वाले एलिजिबल है तो ये यहाँ पे इसमें एलिजिबल नहीं होंगे, और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल वाले भी एलिजिबल नहीं होंगे, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ओके, अब यहाँ पे देख सकते हैं ये हो जाएगा आपका पार्ट वन, और इसके बाद यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे टाइपिंग है ट्वेंटी वर्ड्स पर मिनट, ये तो सबको पता ही है, इसमें कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। पहले आपको मेन एग्जाम होती है, मेन एग्जाम के बाद जो उसको क्वालिफाई करता है, जिसमें फोर्टी परसेंट यहाँ पे क्या है आपको Qualification है, मार्क्स एक तरीके से फोर्टी फाइव तो आपको लाने ही लाने हैं, और इसको जो क्वालिफाई करता है वो सारे टाइपिंग के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, और आपको यहाँ पे टाइपिंग के लिए बुलाया जाता है, जो कि इसका सेकंड फेज होता है, जिसमें ट्वेंटी वर्ड्स पर मिनट की टाइपिंग होती है, हिंदी प्लस इंग्लिश। तो ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी, और ये भी क्वालिफाई है, टाइपिंग ओनली क्वालिफाई है, इसके कोई मार्क्स ऐड नहीं होते हैं। आपको ट्वेंटी यहाँ पे लाना होगा, ट्वेंटी या इससे अबव जो भी टाइपिंग है वर्ड पर मिनट या हिंदी इंग्लिश दोनों में होगी। यहाँ पे पंद्रह पंद्रह मिनट का टाइम दिया जाएगा, और फिर से बोल रहा हूँ इसका कोई भी मार्क्स यहाँ पे ऐड नहीं होता, आपको केवल इसको क्वालिफाई करना होता है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, और नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे हो जाएगा एज। एज फैक्टर है जो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा। आपको यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि जो आवेदक है, जो अप्लाई कर रहा है, उसकी यहाँ पे एक एक दो हज़ार चौबीस, यहाँ पे तेईस नहीं, एक एक दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे उसकी एज इक्कीस वर्ष हो जानी चाहिए, मतलब मिनिमम इक्कीस वर्ष है और मैक्सिमम क्या है फोर्टी वर्ष है, यानी ट्वेंटी वन से फोर्टी के बीच में जो भी है मिनिमम एज ट्वेंटी वन हो और मैक्सिमम फोर्टी हो, जो इसके बीच में है इस वो इसको अप्लाई कर सकता है। और कब से आपको एज आपकी काउंट करनी है, वन वन ट्वेंटी फोर, यानी कि दो हज़ार चौबीस, एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से यहाँ पे आपको मतलब कि यहाँ तक आपकी एज यहाँ से मानी जाएगी। मान लीजिए आप एक जनवरी 2024 को 21 इयर्स के हो जाते हैं तो आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं, आप इसको फिल कर सकते हो। तो यहाँ पे एज वाली जो प्रॉब्लम है वो आपका यहाँ पे डाउट है वो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा मेरे हिसाब से। और जो भी कैटेगरी वाइज छूट है वो तो यहाँ पे रहेगी छूट, वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, जैसे एस सी एस टी वालों के लिए फाइव ईयर्स की यहाँ पे छूट होती है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम यहाँ पे। अब आगे नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं यहाँ पे कि आवेदन कब से कब तक होगा और यहाँ पे क्या फीस है वो तो मैंने आपको बता ही दी है। यहाँ पे आवेदन की जो डेट है, जो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, फॉर्म कब से ओपन होंगे यहाँ पे देख सकते हो। जो ऑनलाइन आवेदन पत्र हैं जो यहाँ पे 27 जनवरी 2023।
से 25 फरवरी 2023 तक यहाँ पे होंगे, रात को 12 बजे तक, यानी 27 जनवरी से यहाँ पे फॉर्म स्टार्ट होंगे और वो यहाँ पे 25 फरवरी तक चलेंगे, यानी आपको लगभग 30 डेज़ का टाइम, वन मंथ का टाइम यहाँ पे दिया जाएगा। और इस टाइम में, इस ड्यूरेशन में आप यहाँ पे आपका जो फॉर्म है वो यहाँ पे फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे डेट आपको समझ आ गई कि कब से कब तक यहाँ पे फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। परीक्षा का आयोजन यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसका जो संभावित जो डेट है एग्जाम की, टेंटेटिव डेट या टाइम आप कह सकते हैं, जो माह जुलाई 2023 दे रखा है, यानी जुलाई में ये एग्ज़ाम हो सकती है, एक्सपेक्टेड है, कंफर्म नहीं है। आगे की डिटेल्स यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे प्रोवाइड करवा दी जाएंगी, ऐसा यहाँ पे बोर्ड का मानना है। तो अभी के लिए फ़िलहाल ये मान सकते हैं कि यहाँ पे जुलाई 2023 में एग्ज़ाम हो जाएगी और इसका मतलब लगभग हो ही जाएगी, क्योंकि लगभग सारी एग्ज़ाम्स हैं जो अभी फ़िलहाल टाइम पे लगभग हो रही हैं यहाँ पे। तो ऐसा मान के चले कि आप जुलाई में एग्ज़ाम हो ही जाएगी। आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट्स के बारे में, जो इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो आगे हम बात करते हैं यहाँ पे जो एग्ज़ाम का पैटर्न यहाँ पे क्या होने वाला है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। सो जैसे कि मैंने आपको बताया था, एग्ज़ाम के दो फेज़ होंगे, यानी पहले एग्ज़ाम वन होगी, उसके बाद पार्ट टू यानी कि सेकंड पेपर होगा, ऐसा कह सकते हैं, जो कि टाइपिंग है। तो एक ही पेपर होता है एक तरीके से इसका, और दूसरा पेपर होता है यहाँ पे टाइपिंग वाला। तो सबसे पहला एग्ज़ाम है जो लिखित एग्ज़ाम होने वाली है, इसमें क्या होगा कि दो पार्ट में होता है ये भी। यहाँ पे सबसे पहला तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा हमारा जो मेन पेपर है वो, और उसमें जो भी Syllabus है आप यहाँ पे देख सकते हो। Syllabus के बारे में अभी आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे मैक्सिमम अंक कितना होगा, हंड्रेड मार्क्स के होंगे, और क्वेश्चन कितने होंगे, वन फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, और टाइम कितना होगा आपको, तीन घंटे का टाइम यहाँ पे दिया जाएगा। हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, one fifty sorry hundred marks के क्वेश्चन होंगे और वन फिफ्टी क्वेश्चन होंगे और तीन घंटे का टाइम होगा। और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये ध्यान रखना। सो नो नेगेटिव मार्किंग, यानी कोई भी यहाँ पे गलत क्वेश्चन के यहाँ पे आपके कोई भी अंक है वो नहीं काटे जाएंगे। तो ये यहाँ पे हो गया हमारा एग्ज़ाम का पैटर्न, और जो भी Syllabus है वो यहाँ पे दिया हुआ है। जो भी यहाँ पे आपने देखा, योग्यता परीक्षण, सूचना प्रौद्योगिकी में सामान्य जानकारी, कंप्यूटर के मूल सिद्धांत, और ये तो टाइपिंग वाला पार्ट हो ही गया पंद्रह पंद्रह मिनट का हिंदी इंग्लिश का। तो यहाँ पे जो भी भाग वन में दिया गया है ना, तो उसका Syllabus यहाँ पे दिया गया है, बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट Syllabus है, और इसका इतना कह सकते हैं कि ज़्यादा टफ Syllabus नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, बेसिक चीज़ें हैं, और बेसिक्स आपको पढ़ना होगा। अगर आपको बेसिक्स आते हैं तो आप इस एग्ज़ाम को आसानी से क्लियर कर सकते हैं। मैं खुद दो हज़ार अट्ठारह IA का जो एग्ज़ाम है वो मैंने दिया था और मैं सेलेक्टेड था, और मैंने एक साल यहाँ पे जॉब भी की है, तो मुझे पता है कि पेपर किस तरीके से आता है। दो हज़ार अट्ठारह में लोगों के साथ यही प्रॉब्लम हुई थी, आप किसी को पूछना अगर जानते हैं तो उन्होंने क्या कोचिंग्स वगैरह कर ली थी, बहुत कुछ यहाँ पे पढ़ लिया था, लेकिन उन्होंने बेसिक्स नहीं पढ़ा था, और बेसिक्स की वजह से ही वो एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाए थे, क्योंकि क्वेश्चंस ऐसे आते हैं, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, एक क्वेश्चन कहाँ से आ गया, एक क्वेश्चन कहाँ से आ गया, एक क्वेश्चन कहाँ से आ गया।
तो एग्ज़ाम में जो आप कोचिंग में पढ़ोगे ना, तो वो ज़रूरी नहीं है कि जो क्वेश्चन आएगा वो आपको पढ़ाया जाएगा। कहने का मतलब है खुद की नॉलेज यहाँ पे ज़्यादा ज़रूरी है, जो बेसिक नॉलेज है वो आपको होनी चाहिए, जो किसी भी कोचिंग में नॉर्मली नहीं पढ़ाई जाएगी, तो वो आपको आनी चाहिए इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए। बेसिक नॉलेज एनफ है, काफ़ी है। ओके, तो ये इसका Syllabus है, यहाँ पे आप इसको पढ़ सकते हो डिटेल में क्या Syllabus है। हालांकि Syllabus को तो मैं आगे इस पर डिटेल्ड वीडियो और बना दूंगा। हम यहाँ पे कंप्लीट क्लास भी स्टार्ट करने वाले हैं और क्लास कैसे होंगी, पेड होने वाली है, रिकॉर्डेड होने वाली है, यूट्यूब पे होने वाली है, वो कैसे होंगी, सारी इन्फॉर्मेशन आपको जल्दी यहाँ पे मिल जाएगी। हमारा telegram channel भी है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और इस Notification को पीडीएफ को भी मैं उस telegram channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा। सो आप अभी जाइए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए, telegram channel है, वहाँ की लिंक ज्वाइन कर लीजिए। आगे की सारी जानकारी, कोर्स से रिलेटेड जानकारी हो, Syllabus से रिलेटेड जानकारी हो, कोई भी आपके डाउट से रिलेटेड जानकारी हो, सारी telegram channel पे आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो telegram channel को अभी से ज़रूर ज्वाइन कर लें। तो ये इसका यहाँ पे Syllabus हो जाएगा। और I think अब यहाँ पे मैंने सारी जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो यहाँ पे डिस्कस कर लिए। मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि सबसे पहले हमने क्या डिस्कस किया था, एग्ज़ाम कब से होगी, इसके फॉर्म फिल कब किए जाएंगे, 27 जनवरी से 25 फरवरी यानी 25 फरवरी तक होंगे। यहाँ पे एक महीने का टाइम है। फीस हमने यहाँ पे आपको बता दी, जनरल के लिए 450 है और ओबीसी के लिए यहाँ पे 350 है और एससी एसटी के लिए 250 है। और यहाँ पे नेक्स्ट क्या था, यहाँ पे एग्ज़ाम का पैटर्न हमने डिस्कस कर लिया है कि यहाँ पे 100 क्वेश्चंस होने वाले हैं, 150 मार्क्स, 150 क्वेश्चंस होने वाले हैं, सॉरी 100 मार्क्स के होने वाले हैं, 3 घंटे की एग्ज़ाम होने वाली है। और पार्ट 2 कह सकते हैं, पेपर 2 यहाँ पे जो है टाइपिंग होगा, 15-15 मिनट का यहाँ पे टाइम आपको दिया जाएगा। और ये क्वालिफाई है, इसके कोई मार्क्स यहाँ पे ऐड नहीं होंगे, कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होगी यहाँ पे। और बस इतना ही है। और देखो जो पहला पेपर है, जो मेन पेपर है, जो लिखित एग्जाम है, उसमें 40% क्वालिफाई ज़रूरी है, यानी आपको 45%, अगर 45 आप यहाँ पे मार्क्स लाते हो 45%, तो आप क्वालिफाई हो टाइपिंग के लिए, यानी आगे का फर्दर प्रोसेस के लिए आप एलिजिबल हो। अगर आप इतने भी मिनिमम जो रिक्वायर्ड नंबर हैं वो आप नहीं ला सके तो आप यहाँ पे टाइपिंग के लिए एलिजिबल नहीं होंगे और एक तरीके से आप बाहर हो जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने डिस्कस करी जो यहाँ पे ज़रूरी थी। एज का आपको मैंने बता ही दिया, 21 से 40, मिनिमम एज 21 है, मैक्सिमम यहाँ पे 40 हो जाएगा और 1 जनवरी 2024 से वो एज यहाँ पे मानी जाएगी, यानी कि आप 1 जनवरी 2024 को अगर 21 ईयर्स के हो जाते हैं तो आप इस एग्ज़ाम को लिए एलिजिबल है। Qualification मैं आपको, मैंने आपको बता ही दिया है। मैं इस बेसिकली मोटा मोटा मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे B tech, B C A, M C A, diploma, P G D C A, I T I, COPA, ये सारे एलिजिबल हैं। और यहाँ पे जो B tech, B C M C मैंने बताया, ये सी एस में यानी कंप्यूटर साइंस में हो सकता है, आई टी आई में हो सकता है या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में हो सकता है। इलेक्ट्रिकल वाले एलिजिबल नहीं है, R S C I T वाले एलिजिबल नहीं है। तो मेरे हिसाब से जो भी बेसिक जानकारी थी वो मैंने आपको दे दी है, बाकी इस Notification में आपको मिल जाएगी, पढ़ सकते हैं। कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, telegram channel पे भी मुझे मैसेज करके आप पूछ सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। बस आज की वीडियो में इतना ही डिस्कस करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जल्द ही आपको क्लासेज के बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दी जाएगी कि किस तरीके से क्लासेज होंगी, कहाँ पे होंगी और कब से स्टार्ट होने वाली, सारी इन्फॉर्मेशन आपको telegram channel पे मिल जाएगी और यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। तो telegram channel को ज्वाइन करना ना भूलें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ अभी और telegram channel को ज्वाइन करें। सो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.